मुझे बनाना नहीं आता शवाय तो बेबी दादी से शेख लो बेबी दादी से फोन करके पूछें फेर किसी दिन बनाते तो गुरुद्वारे वाला प्रशाद जिसे कड़ा प्रशाद भी कहते हैं वैसे तो मुझे बनाना नहीं आता पर मैं शिवो ने एडवाइस दी है कि बेबी दादी से सीख लो तो मैं उनी से सीख के बनाती हूँ और ये प्रशाद जो होता है ये आटे से बनता है और हम लोग इसे हल्वे का आटे का हल्वा भी कहते हैं और ये बच्चों के लिए हेल्दी भी बहुत है तो अगर शिवाय डिमांड कर रहा है तो मैं बना देती हूँ क्यों शिवाय है बना दो ओके चलो बनाते हैं इसके लिए सिर्फ फोर इंग्रेडियंट्स ही जरूरत है पहला है चीनी गेहू का आटा घी और ये है पॉर्टर अब हम सबसे पहले चास्नी बनाएंगे तो एक पैन को ग्यास पे रख दें उसमें जैसे अगर वार्टर इससटो टू का रेशियो रखना है शुगर अगर मैंने 1 का टोरीज दाल लिए तो मैं 2 का टोरी डालेंगी पानी और इसमें मैं 1 का टोरीज डाल दोंगी शुगर अब इसको मेल्टोने देंगे इसकी चास्नी जैसे बना लिनी है अब हम दूसरे साइट क्यास पे एक जब इसमें घया डालेंगे अब घी मेर्ट हो चुके इसमें मैं ये आट डाल दूंगी हटर कर से दिवरागंट बिर प्रब्राउन म evolve to katla in dus कि यह लाइक ब्राउन हो गया है रभी से धोड़ा सा और ब्राउण करना है और पूरने ब्राइब यह देखिए मेरा आटा डार्ग ब्राउन कलर का हो गया है और मेरी शुगर भी मिक्स हो गई या वाटर के साथ अब मैं इसको कड़ाई में डाल दूंगी अब इसको मिक्स कर लेंगे यह देखिए इसकी कंसिस्टेंसी भी बहुत अच्छी है यह देखिए पानी पूरा अब्सॉर्ब कर लिया है आटे ने हाँ बिटा बहुत अच्छी स्मेल आ रही है अभी देते हैं मेरा कड़ा का प्रशाद रेडी हो गया है यह देखिए अब हम काफी टाइम से क्योंकि गुरुद आ रहे या मंदिर कहीं नहीं चापा रहे तो शिवाए इसको घर पे ही चड़ा देगा हूँ क्याना शिवाए शिवाए ये प्रशाद को बगवान जी को चड़ा दे ना ममा ने बहुत अच्छा प्रशाद बनाया है बहुत अच्छा लगा तुमें चलो जब खोगे तब बना देंगे ये वैसे प्रशाद आप कभी भी बना सकते हैं जब बच्चों का खाने का मन करें क्योंकि ये बहुत हेल्दी भी होता है तो अगर आपको हमारी रेसिपी लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बाई बाई